हेलो दोस्तों, नमस्ते। My Universe Tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। डियर, आज का अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आपके पार्टनर की जो फिलिंग्स है आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर वो क्या सोच रहे हैं, ठीक है। और ये पर्सन की जो एनर्जी है वो है थोड़ा, मुझे लग रहा है कि आप लोग के बीच में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, ठीक है। तो हो सकता है नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन भी हो या बातचीत भी हो रही हो। तो मैं देखना चाहूँगी कि इनके मन में जो आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर जो उनके दिल और दिमाग में बातें चल रही हैं वो क्या है। इस रिश्ते को लेकर आप दोनों के बीच में जो भी प्यार है, रिलेशनशिप है, जो भी रिश्ता आप दोनों के बीच में है तो ज़रूर, बट आप दोनों के बीच में जो कुछ भी चल रहा है इस रिश्ते को लेकर उनके मन में क्या चल रहा है, ठीक है। तो चलिए देख लेती हूँ क्या चल रहा है उनके मन में। हम्म, तो देखिए यहाँ पे three number, three number, four number and hmm, आप देख लीजिए यहाँ पे आपके पर्सन की जो एनर्जी है मैं बता देती हूँ। आप four number, three number, three number, six number, one number, two number, ये इंपॉर्टेंट नंबर है आप सबके लिए, ठीक है। यहाँ पे पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो है, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई है, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो है, एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस है। तो देखिए ये पर्सन के मन में जो आपके लिए इस रिश्ते के लिए है वो स्ट्रांगली यहाँ पे दिख रहा है कि वो सोचते काफ़ी है, ठीक है। वो सोचते काफ़ी है, वो आपको दिलो दिमाग से नहीं निकाल पाते हैं। हो सकता है इस व्यूवर्स, व्यूवर्स ही आपके पार्टनर की कहीं कमिटमेंट हुई हो या फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, या फिर कहीं इनकी कमिटमेंट हुई है, या फिर आपके साथ कमिटमेंट चाहते हैं या आपके साथ रीयूनियन चाहते हैं। इस रिश्ते को लेकर वो हरदम हर वक्त सोचते हैं, लेकिन यहाँ थर्ड पार्टी बना हुआ है या बनी हुई है। यहाँ पे आपके पार्टनर थर्ड पार्टी को लेकर थोड़ा अपसेट दिखाई दे रहे हैं, जहाँ उनके झगड़े भी हो रहे हैं और उनकी एनर्जी ट्रिगर की जा रही है, यानी कि मूड स्विंग्स हो रहे हैं। लेकिन आपको वो कह नहीं पा रहे कि इनकी ज़िंदगी में क्या सिचुएशन है, क्या प्रॉब्लम्स है। तो आपके पार्टनर के मन में डर है, ठीक है, क्योंकि उनके आप दिल और दिमाग में हो। अगर वो आपको अपने लाइफ के स्टोरी या प्रॉब्लम्स वो शेयर नहीं कर पा रहे कि इनके लाइफ में क्या चल रहा है, तो देखिए ये पर्सन के मन में कहीं ना कहीं ये बातें हैं जो आपको लेकर सोच रहे हैं और थर्ड पार्टी से थोड़ा परेशान है, जहां उनके लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स हुई हैं, झगड़े हो, फाइटिंग हो, बहस हो, कलह हो, कलेश हो, लेकिन मतलब ये इनके मन में कि वो आपसे दूर भी नहीं जाना चाहते हैं, खोना भी नहीं चाहते हैं। लेकिन जब इनकी एनर्जी स्टक रहती है तो वो बहुत डिसीजन के बारे में नहीं सोचते हैं। लेकिन कुछ वर्ष यहाँ पे पेरेंट्स को लेकर भी आपके पार्टनर के दिल और दिमाग में कुछ बातें चल रही है, जो कि देखिए ना वो आपका दिल दुखाना चाहते हैं, ना वो आपकी फैमिली का दिल दुखाना चाहते हैं, ना ही वो अपने पेरेंट्स का दिल दुखाना चाहते हैं, बट इनके ऊपर प्रेशर और बर्डन है।
वो आपको मैसेज करना चाह रहे हैं, ठीक है, लाइफ में जीना चाहते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अगर इनके ऊपर किसी तरह का प्रेशर है या शादी का, यानी कि मैरिज का, कमिटमेंट का, पेरेंट्स का, कास्ट इशू का, या फिर आपसे रिलेटेड उनकी फैमिली में कोई इशू चल रहे हैं, देखिए इनके सिचुएशन सही नहीं है, बट ये कहीं ना कहीं ये किसी ना किसी से डिनाई ज़रूर करें कि वो किसी और के साथ सेट नहीं कर सकते, अभी इस वक्त वो ऐसे ही रहेंगे, ठीक है। ना वो आपसे डिस्कस कर रहे हैं और ना ये किसी का दिल दुखाना चाहते हैं, ये फ्री माइंड रहना चाहते हैं। जब ये इनका माइंड सेट होगा तब जाके ये डिसीजन लेंगे, ठीक है। तो कुछ हैवी एनर्जी भी है, लेकिन ये इंजॉय करना चाहते हैं। सबसे बड़ी बात इनके इमोशंस में है, थोड़ा सा ये आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, एंजॉय करना चाहते हैं, और थोड़ा सा मेरी जो एनर्जी मुझको दिख रही है, ये पर्सन जो पेनफुल सिचुएशन में है और थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी में है, थोड़ा सा आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा इनके ऊपर ईगो हावी है, ठीक है, और इनको लग रहा है कि आपसे बातचीत होएगी तो बहस हो जाएगा, ठीक है, लेकिन फिर भी वो सतर्क होकर चल रहे हैं, बैलेंस होकर चल रहे हैं। इसमें बहुत कोशिश कर रहे हैं कि वो आपसे कनेक्ट करें, वो आपसे बात करें, ठीक है, वो आपको अनब्लॉक करें, लेकिन एक बात है कि आप दोनों में बातचीत होएगी और एक दूसरे को ट्रिगर मिलेगा, ठीक है। फिलहाल वो कहीं ना कहीं बैलेंस करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अपने ईगो गुस्सों को, मतलब गुस्सा और ईगो को कम करना चाह रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि आपको प्यार नहीं करते हैं, ये इनका नेचर, इनका स्वभाव है, लेकिन हो सकता है ये पूर्णिमा जो होती है, फुल मून की एनर्जी भी हो सकती है, तो कहीं ना कहीं गुस्सा और इमोशंस भी है, ठीक है, लेकिन ये बैलेंस करना चाहते हैं। तो यहाँ पे दिख रहा है कि किसी ना किसी तरह से इनको प्रेशर किया जा रहा है और ये परेशान भी दिख रहा है, लेकिन आपके लिए ट्रू इमोशंस भी दिखाई दे रहे हैं। थोड़ा सा ये आपके साथ एंजॉय करने की सोच रहे हैं, ऐसा वो सोच रहे हैं, लेकिन इस रिश्ते को लेकर उनके मन में है कि वो आज नहीं तो कल डिसीजन लेंगे, लेकिन ये कहीं और सेट नहीं कर पा रहे हैं, मतलब मेंटली हो ये किसी और के साथ अपने प्यार को, इमोशंस को या अपनी एनर्जी को सेट नहीं कर पा रहे हैं। और सच पूछिए तो ये किसी का दिल नहीं दुखाना चाहते हैं, ये अभी जीना चाहते हैं, खुलना चाहते हैं, खुलकर एंजॉय करना चाहते हैं और वो आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। सीरियसली इनको ऐसा भी लग रहा है कि अभी आपके साथ बहस नहीं करना है, सतर्क रहना है, क्योंकि इस वक्त उनकी ही एनर्जी उनको थोड़ा सा कंट्रोल कर रही है कि बिना बेवजह आप दोनों में और भी बहस फाइटिंग ना हो जाए। लेकिन वो इमोशंस है कि वो आपसे कनेक्ट करें और वो आपसे बात करें, ठीक है। देखिए कभी-कभी इनका भी होप खो जा रहा है, ऐसा नहीं है वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो कंट्रोल कर रहे हैं कि ना बेवजह आप दोनों में फाइटिंग बहस होगी, लेकिन फिर भी लगातार आप उनके दिल और दिमाग में हो और वो कुछ ना कुछ प्रेशर में है।
बट थोड़ा अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, ईगो को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनके मन में इमोशंस आपके लिए है। टाइम, यहाँ पे टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, आपसे मुलाकात करना चाह रहे हैं, आपको अप्रोच करना चाह रहे हैं। इस रिश्ते में वो आपको हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं, लेकिन आप दोनों के बीच में बार बार कुछ इशू आ रहे हैं, लेकिन अभी ये थर्ड पार्टी से ज़्यादा अपसेट और परेशान है। क्या करूँ, कैसे करूँ, कैसे निकलूँ, कैसे आपको समझाऊँ, कैसे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाऊँ, ये इनका माइंड सेट जो है किसी के साथ मैच नहीं हो पा रहा है, जो भी थर्ड पार्टी इनके लाइफ में है, ठीक है। आपको प्यार करते हैं, आपके लिए आगे बढ़ेंगे, ठीक है, कोई आगे सपोर्ट करे या ना करे, इस तरह की एनर्जी है। स्ट्रगल काफ़ी है, लेकिन फिर भी आपको पसंद करते हैं, आपके लिए डिसीजन जरूर लेंगे, ऐसी एनर्जी है। मतलब आप लोग की एनर्जी में कहीं ना कहीं एज गैप भी दिख रहा है, बट यहाँ पे फादर इशू भी आ रहे हैं। हो सकता है कि आप दोनों के बीच में टावर आया है, उनके लाइफ में टावर आया है, या फिर फादर और उनके बीच में भी आया है। लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर की एनर्जी देख लीजिए, थर्ड पार्टी, स्टेबिलिटी, काम, पैसा, सब कुछ इंपॉर्टेंट है। ये नहीं चाहना कि आपको प्यार नहीं करते हैं, लेकिन उनके प्रॉब्लम्स को समझना होगा, क्योंकि ये चाहते हैं कि आप उनको समझें, क्योंकि आप दिल से बहुत प्योर सोल हो, ठीक है। उनको पता है कि आप इतने अच्छे हो और उनके लिए आप क्या मायने रखते हो, इनको पता है। तो थोड़ा वक्त इन्हें और चाहिए, ऐसा वो सोच रहे हैं। इस रिश्ते की सच में ये सच चाहिए कि ये इस वक्त डिसीजन नहीं ले पा रहे और आपसे प्यार बहुत करते हैं। आप दोनों के बीच में या आपके और आपके फादर के बीच में कुछ इशू आ रहे हैं, या झगड़े फाइटिंग, और या उनके फादर और उनके बीच में कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, लेकिन फैमिली इशू है, कुछ डार्क एनर्जी है, बट आपके रिस्पेक्ट करते हैं और आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। तो उनकी प्रॉब्लम्स को समझे, ठीक है, या फिर आप लोग में एज गैप भी हो सकता है, लेकिन सिचुएशन के अनुसार कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहा है, जहाँ टावर, झगड़े, फाइटिंग, चोट चपेट, बहस, लॉस होना, तो इस तरह की एनर्जी भी है। तो फादर से रिलेटेड भी कुछ इश्यू हो रही है, या फिर आपके फादर से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है, ये भी यहाँ पे मुझे कुछ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आपके पार्टनर के इंटेंशन सही है, वो रिश्ते पे वर्क करना चाहते हैं, लेकिन समय के अनुसार ही ये डिसीजन लेंगे, ठीक है। तो ये है आपके पार्टनर के इस रिश्ते की, जो आपको और इस रिश्ते को लेकर वो महसूस करते हैं, उनकी यही सच्चाई है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, God bless you.